Hello friends, myself Vishesh Katiyar. तो आज हम लोग बात करेंगे Oedema के बारे में, ठीक है। Oedema, तो जो हमारा Oedema है ना, तो Greek word oedema means swelling. तो जो ग्रीक वर्ड है oedema, ठीक है, तो ये इसी से डिराइव हुआ है, ठीक है। Oedema की स्पेलिंग ये है और जो ग्रीक वर्ड है हमारा oedema, इसका मतलब होता है swelling, ठीक है। फिर आती है Oedema की डेफिनेशन। तो Oedema is defined as abnormal and excessive accumulation of free fluid in the interstitial tissue spaces. यानी Oedema को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? It is defined as abnormal, यानी असामान्य और अत्यधिक मात्रा में फ्री फ्लूइड का इकट्ठा होना, ठीक है। एक्यूमुलेशन का मतलब होता है इकट्ठा होना, यानी कि एबनॉर्मल असामान्य और अत्यधिक मात्रा में फ्री फ्लूइड का इकट्ठा होना कहाँ पर? इंटरस्टिशियल टिश्यू स्पेस में, ठीक है। जो इंटरस्टिशियल टिश्यू स्पेस होते हैं ना, उनमें असामान्य और अत्यधिक मात्रा में फ्री फ्लूइड का इकट्ठा होना ही कहलाता है हमारा Oedema, ठीक है। फिर आता है free fluid in body cavities. अगर कोई भी बॉडी कैविटीज़ है उसमें अगर कोई भी फ्री फ्लूइड भरा हुआ है तो हम उसको क्या कहेंगे? कॉमनली कॉल्ड एज इफ्यूज़न। तो इसको हम इफ्यूज़न बोलते हैं, ठीक है। कुछ लोग हैं ना वो इसको भी Oedema बोल देते हैं क्योंकि यहाँ पर भी फ्लूइड भरा रहता है, ठीक है, फ्री फ्लूइड भरा रहता है, तो इसलिए हम लोग इसको भी Oedema बोल देते हैं, लेकिन नहीं, हम लोग इसको कॉमनली इफ्यूज़न के नाम से जानते हैं, ठीक है। हाँ, हम इसको एक स्पेशल टाइप का Oedema कह सकते हैं जो बॉडी कैविटीज़ में फ्री फ्लूइड भरा होता है, लेकिन इसको कॉमनली हम इफ्यूज़न ही कहेंगे, जैसे कि एसाइटिस, ठीक है। अगर पेरिटोनियल कैविटी में फ्री फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है तो उसको हम एसाइटिस या फिर पेरिटोनियल इफ्यूज़न कहते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से जो लंग्स की कवरिंग होती है प्लूरा, उसको हम अगर वहाँ पर प्लूरल कैविटी में उसके फ्लूइड भर जाता है तो उसको हम कहेंगे प्लूरल इफ्यूज़न, ठीक है। ये तो हो गया बॉडी कैविटीज़ की बात। दूसरा आता है अगर इंटरस्टिशियल स्पेस में फ्री फ्लूइड भरा है तो उसको हम क्या कहेंगे, ठीक है। तो ये जो है कॉमनली टर्म्ड एज Oedema. तो ये हमारा जो है वो रियल में Oedema होता है, इसको हम Oedema ही बोलेंगे, कोई फ्यूज़न वगैरह कुछ भी नहीं बोलेंगे। ये हमारा क्या हो गया, Oedema, ठीक है। तो इंटरस्टिशियल स्पेस जहाँ तक है आपको पता ही होगा, लेकिन मैं एक बार बता देता हूँ कि जो हमारी सेल्स होती हैं, ठीक है, सेल्स में न्यूक्लियस वगैरह सब कुछ होता है, हमें उस पर नहीं जाना है। तो जो सेल्स के बाहर का जो एरिया होता है, ठीक है, जैसे हमारी बहुत सारी सेल्स हो गई, तो सेल्स के बाहर का जो एरिया होता है ये हमारा इंटरस्टिशियल स्पेस होता है, ठीक है। तो इसी में जो फ्लूइड भर जाता है उसको हम Oedema बोलते हैं, यानी सेल के बाहर एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस भी कह सकते हैं, ठीक है। तो इंटरस्टिशियल स्पेस में अगर कोई भी फ्री फ्लूइड भर जाएगा अत्यधिक मात्रा में या फिर असामान्य मात्रा में तो उसको हम Oedema बोलेंगे, ठीक है। लेकिन अगर बॉडी कैविटीज़ में भर जाएगा तो उसको हम इफ्यूज़न ही बोलेंगे।
फिर आते हैं हमारे Oedema के टाइप्स, ठीक है। तो Oedema के पहले दो टाइप किए गए हैं, फिर आगे भी इसके फर्दर टाइप्स किए जाएंगे अलग-अलग बेसिस पर। तो सबसे पहले पिटिंग और नॉन पिटिंग के बेसिस पर इसके टाइप्स किए गए हैं, ठीक है। तो पिटिंग Oedema क्या है? Momentary pressure of finger produces a depression in the subcutaneous tissues known as pitting oedema. तो पिटिंग Oedema क्या है? मोमेंट्री प्रेशर। मोमेंट्री प्रेशर का यहाँ पर मतलब है, मोमेंट्री से आप मोमेंटम को समझ सकते हैं, ठीक है। तो momentum equal to mass into velocity, ठीक है, यानी एक मोमेंटम करती हुई चीज़, ठीक है, जैसे कि जो हमारी फिंगर है ना, वो मतलब उसमें वेलोसिटी भी होनी चाहिए, उसमें स्पीड भी होनी चाहिए और वेट तो है ही उसमें। तो, तो उस फिंगर से अगर जब हम अपनी स्किन पर, यहाँ पर सबक्यूटेनियस टिश्यूज बताया है, ठीक है, तो उस फिंगर से जो हमारी मोमेंट्री वाली फिंगर है ना, मोमेंट्री प्रेशर एग्जर्ट करेगी, तो उस फिंगर से सबक्यूटेनियस टिश्यू पर जो डिप्रेशन अगर प्रोड्यूस हो जाए तो उसको हम पिटिंग Oedema बोलेंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए आपने आपने अपनी फिंगर से किसी भी सबक्यूटेनियस टिश्यूज़ में, मान लीजिए हाथ पर आपको swelling दिखाई पड़ रही है, तो आपने वहाँ पर प्रेस किया, ठीक है, एक मोमेंट्री प्रेशर दिया, अगर वहाँ पर डिप्रेशन हो जाए, ठीक है, यानी गड्ढा हो जाए, कोई डिप्रेशन हो जाए, तो उसको हम क्या बोलेंगे? पिटिंग Oedema बोलेंगे, यानी वहाँ पर पिट पड़ जा रहा है, ठीक है। फिर दूसरा आपका आता है नॉन पिटिंग Oedema या सॉलिड Oedema, ठीक है। तो ये आपको जहाँ तक है समझ में आ ही रहा होगा कि ये इसका जस्ट अपोजिट है, ठीक है। अगर हम कोई भी मोमेंट्री प्रेशर लगाएंगे फिंगर से और वहाँ पर कोई भी पिटिंग जो है वो प्रोड्यूस नहीं होगी, तो उसको हम क्या कहेंगे? नॉन पिटिंग Oedema कहेंगे। और इसको हम सॉलिड Oedema भी कहेंगे। सॉलिड मतलब ये हार्ड सा होगा, अगर हम फिंगर से अपने मोमेंट्री प्रेशर देंगे तो वहाँ पर कोई भी डिप्रेशन नहीं पड़ेगा, किसी भी प्रकार का डिप्रेशन आपको नहीं दिखाई पड़ेगा, कोई भी पिट नहीं बनेगा, तो इसको हम कहेंगे नॉन पिटिंग Oedema या सॉलिड Oedema। और इसके आपको एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे मिक्सोडेमा और एलिफेंटियासिस में। एलिफेंटियासिस आपको पता है फाइलेरियासिस होती है, वुचरीरिया बैंक्रॉफ्टी जो हमारा एक पैथोजन होता है उसके कारण ये हो जाती है। इसमें लिम्फ नोड जो है उनमें swelling आ जाती है, तो ये हमारा आता है नॉन पिटिंग Oedema में, ठीक है। तो वहाँ पर आपको अगर आप वहाँ पर प्रेशर लगाएंगे तो आपको डिप्रेशन देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। फिर आते हैं हमारे Oedema के टाइप्स दोबारा से। टाइप्स ऑफ Oedema फिर से दो प्रकार के बताए गए हैं, एक हमारा लोकलाइज्ड Oedema और एक है हमारा जनरलाइज्ड Oedema, ठीक है। तो लोकलाइज्ड Oedema में हमारा क्या आता है, when limited to an organ और लिम्ब, ठीक है। जब Oedema जो है वो किसी ऑर्गन और लिम्ब तक ही लिमिटेड रहे, ठीक है, किसी स्पेसिफिक ऑर्गन या कोई लिम्ब तक ही वो क्या है सीमित रहे या लिमिटेड रहे, तो उसको हम क्या कहेंगे, लोकलाइज्ड Oedema, ठीक है। यानी कि लोकल पार्ट में कोई भी Oedema हो जाना, जैसे कि हैंड में हो गया या किसी पैर में हो गया, ठीक है, यानी आपको पूरी बॉडी में मतलब swelling देखने को नहीं मिलेगी, किसी एक पार्ट में देखने को मिलेगी, ठीक है।
तो इसके एग्जाम्पल है lymphatic oedema, inflammatory oedema, allergic oedema, pulmonary oedema और सेरेब्रल Edema, ठीक है। तो ये सब क्या है आपके लोकलाइज्ड Edema के एग्जाम्पल्स हैं। फिर आता है आपका दूसरा जनरलाइज्ड Edema. तो जनरलाइज्ड Edema में क्या है, इसको हम एनासार्का भी कहते हैं और ड्रॉप्सी भी कहते हैं और होल बॉडी Edema भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है पूरी बॉडी में आपको Edema देखने को मिलेगा। When it is systemic in distribution particularly noticeable in the subcutaneous tissues, ठीक है, जब ये डिस्ट्रीब्यूशन में सिस्टमिक होता है, ठीक है, पूरे सिस्टम में क्या है ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, तो particularly noticeable in the subcutaneous tissue, तो ये सबक्यूटेनियस टिश्यू में ही नोटिस किया जा सकता है, ठीक है। विशेषता ये क्या है, पार्टिकुलरली सबक्यूटेनियस टिश्यू में नोटिस किया जाता है, ठीक है। जो हमारी स्किन है वहाँ पर आपको पता लगेगा कि Edema सा है। जैसे कि आपने प्रेगनेंसी में देखा होगा, जो वुमेन्स होती हैं ना, तो उनमें जब प्रेगनेंसी टाइम होता है तो उनकी होल बॉडी में आपको Edema देखने को मिलेगा, ठीक है, that is anasarca, ठीक है, उसको हम एनासार्का बोलते हैं, होल बॉडी Edema होता है वो। इसमें एग्जाम्पल्स आते हैं रेनल Edema, कार्डियक Edema और न्यूट्रिशनल Edema, ठीक है। फिर उसके बाद आपके Edema के दोबारा से दो टाइप्स किए जाते हैं, ट्रांसुडेट और एक्सुडेट Edema, ठीक है। तो इसमें आपको बस इतना याद रखना है, जो ट्रांसुडेट Edema होते हैं वो नॉन इन्फ्लेमेटरी होते हैं, ठीक है, और जो एक्सुडेट Edema होते हैं वो इन्फ्लेमेटरी Edema होते हैं। फिर उसके बाद में आपके आते हैं दोबारा से Edema के दो टाइप्स, एक होते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर Edema और एक होते हैं इंट्रा सेलुलर Edema, ठीक है। तो जो एक्स्ट्रा सेलुलर Edema है वो होता है हमारा Edema, ठीक है, उसको हम Edema कहेंगे। जैसे कि हमने शुरू में देखा था कि जो हमारा कैविटी में फ्लूइड भर रहा था ना, तो उसको हम इफ्यूज़न कह रहे थे, ठीक है। और जो इंटरस्टिशियल कंपार्टमेंट में हमारा फ्लूइड भर रहा था उसको हम Edema कह रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर वही चीज़ है, जो एक्स्ट्रा सेलुलर Edema है उसको हम Edema कहेंगे, और जो इंट्रा सेलुलर Edema है, ठीक है, तो उसको हम क्या है more appropriately we called hydropic degeneration. यानी कि मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, जो सेल्स है ना, तो सेल्स के बीच में जो सेल्स के जो अंदर कंपार्टमेंट है उसको हम इंट्रासेलुलर कंपार्टमेंट कहेंगे, ठीक है। और जो सेल के बाहर जो स्पेस है उसको हम एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस या इंटरस्टिशियल स्पेस कहते हैं, ठीक है। सेल्स के बाहर जो स्पेस है वो हमारा क्या होता है, इंटरस्टिशियल स्पेस या फिर एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस, ठीक है। तो अगर जो फ्लूइड है वो हमारा इंट्रासेलुलर स्पेस में भी पहुंच जाए, ठीक है, यानी कि जो सेल्स के बीच में अगर फ्लूइड है तो उसको हम Edema बोलेंगे। अगर जो इंट्रासेलुलर स्पेस में हमारा फ्लूइड पहुंच जाए, सेल्स के अंदर पहुंच जाए, तो उसको हम क्या बोलेंगे, हाइड्रोपिक डीजनरेशन, ठीक है। उसको हम Edema होगा वो भी एक प्रकार का Edema, लेकिन हम उसको बोलेंगे हाइड्रोपिक डीजनरेशन, ठीक है। तो हम एक बार Edema की डेफिनेशन और टाइप्स उसके दोबारा से देखते हैं।
Oedema, तो Oedema क्या है हमारा, वो ग्रीक वर्ड ओएडमा से बना है जिसका मतलब है swelling, ठीक है। यहाँ पर आप स्पेलिंग का स्पेशली ध्यान रखेंगे, यहाँ पर O I D E M A है, ठीक है। तो ग्रीक वर्ड ओएडमा का मतलब होता है swelling. इसकी डेफिनेशन क्या है, it is defined as abnormal and excessive accumulation of free fluid in the interstitial tissue space, यानी असामान्य और अत्यधिक मात्रा में फ्री फ्लूइड का इकट्ठा होना इंटरस्टिशियल टिश्यू स्पेस में Oedema हमारा कहलाता है, ठीक है। फिर free fluid, free, free fluid in body cavities, अगर बॉडी कैविटीज़ में फ्री फ्लूइड इकट्ठा हो रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, इफ्यूज़न बोलेंगे, ना कि हम उसको Oedema बोलेंगे। जैसे कि ascites if in the peritoneal cavity, अगर पेरिटोनियल कैविटी में फ्री फ्लूइड इकट्ठा हुआ है तो उसको हम एसाइटिस बोलेंगे या फिर पेरिटोनियल इफ्यूज़न बोलेंगे। और वैसे ही हम प्लूरल इफ्यूज़न बोलेंगे अगर प्लूरल कैविटी में फ्री फ्लूइड इकट्ठा हो गया है। और free fluid in interstitial space, अगर हमारा इंटरस्टिशियल स्पेस या एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस में फ्री फ्लूइड प्रेजेंट है तो कॉमनली टर्म्ड एज Oedema, तो हम उसको Oedema बोलेंगे। फिर हमारे Oedema के दो टाइप्स आते थे, पिटिंग Oedema और non pitting oedema. Pitting oedema क्या है, अगर मोमेंट्री प्रेशर देंगे फिंगर से सबक्यूटेनियस टिश्यू पर तो अगर डिप्रेशन प्रोड्यूस होगा तो उसको हम कहेंगे पिटिंग Oedema, यानी पिटिंग Oedema में पिट प्रोड्यूस होगा, डिप्रेशन प्रोड्यूस होगा मोमेंट्री प्रेशर अप्लाई करने पर स्किन पर, ठीक है। और जो हमारा नॉन पिटिंग Oedema है या सॉलिड Oedema है वो क्या है, no pitting is produced on pressure, pressure देने पर अगर कोई भी गड्ढा या डिप्रेशन या पिट प्रोड्यूस नहीं होता है तो उसको हम नॉन पिटिंग Oedema या सॉलिड Oedema बोलेंगे। इसके एग्जाम्पल आप याद रखिएगा मिक्सोडेमा और एलिफेंटियासिस या फाइलेरियासिस। इसके बाद Oedema के दोबारा से टाइप्स आते हैं, लोकलाइज्ड Oedema और जनरलाइज्ड Oedema. जो लोकलाइज्ड Oedema है वो अगर किसी लोकल पार्ट में हो रहा है या किसी ऑर्गन या लिम्ब में हो रहा है, वहीं तक अगर सीमित रहता है तो उसको हम कहेंगे लोकलाइज्ड Oedema. इसमें आपके एग्जाम्पल आते हैं lymphatic oedema, inflammatory oedema, allergic oedema, pulmonary और सेरेब्रल Oedema एटसेट्रा, ठीक है। फिर हमारा आता है जनरलाइज्ड Oedema. तो जनरलाइज्ड Oedema में हमारा क्या है, आल्सो नोन एज एनासार्का, इसको हम एनासार्का भी कहते हैं, ड्रॉप्सी भी कहते हैं, और होल बॉडी Oedema होता है ये कौन सा, जनरलाइज्ड Oedema, ठीक है। When it is systemic in distribution particularly noticeable in the subcutaneous tissue, जब ये डिस्ट्रीब्यूशन में सिस्टमिक होता है, सिस्टम वाइज डिस्ट्रीब्यूट होता है, तो पर्टिकुलरली ये कहाँ पर नोटिस होता है, सबक्यूटेनियस टिश्यू में नोटिस होता है। इसके एग्जांपल हैं रेनल Oedema, कार्डियक Oedema और न्यूट्रिशनल Oedema. फिर हमारे अगेन दो टाइप्स आते हैं, एक है ट्रांसुडेट और एक एक्सुडेट। इसमें हमें इतना याद रखना था कि ट्रांसुडेट Oedema हमारे नॉन इन्फ्लेमेटरी होते हैं और एक्सुडेट Oedema हमारे इन्फ्लेमेटरी Oedema होते हैं। फिर हमारे दोबारा से दो टाइप्स आते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर Oedema और intra cellular oedema. Extra cellular oedema यानी इंटरस्टिशियल टिश्यू स्पेस या एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस में ही फ्री फ्लूइड का इकट्ठा होना, इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, इडमा कहते हैं। और जो इंट्रा सेलुलर यानी सेल के अंदर जो फ्री फ्लूइड प्रेजेंट होता है तो should more appropriately be called hydropic degeneration. तो हम उसको क्या बोलते हैं, हाइड्रोपिक डीजनरेशन बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा होता है इंट्रासेलुलर इडमा। तो इसके बाद इडमा की जो मैकेनिज्म वगैरह है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thanks for listening.